कुछ दिन पहले फ्रेंड्स मैं बैंगलोर अपने बेटे से मिलने गई वहां मैंने एक रेस्टरेंड में बहुत ही बढ़िया रेसिपी खाई मालूमें कौन सी खाराबाद जो खाने में इतनी बढ़िया ओहो हो और बनाने में उतनी ही सिंपल सो विदाओ बेसिंग एनी टाइम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ हाई फ्रेंड्स मैं हूँ रादिका रादिका रेसिपी चैनल में आपका स्वागत है और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन ओल को अनीबल कर ली अधेंटिकली वह बनता है मुफली के तेल से ठीके इसमें मैं डालोंगी खूब सारा मुफली का देल अब मुफली के तेल से क्या होगा इसका जो टेस्ट है बहुँ जादा उठके आएगा इन्हांस होगा सूजी का उत्मा रवाबात में फ्रेंग्स कुछ कुछ चीजों क दाल होती है वो इससे बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट आता है ठीके गैस का क्रेम इस टाइम हम स्लोगी रखेंगे थोड़ी सी मैं इसमें डालोंगी उड़त धुली दाल इसको हलका सा हम रोस्ट करेंगे यह बहुत ही फेमस साउथ हिंडियन डिश है वैसे तो इसको कि किसी कॉम्बो के साथ खाया जाता है यानि कि इसके साथ केस्वी बात दिया चाते है और पूरी डिश को चौचो बात बोला जाते है ठीके जैसे हलकी सी रोस्ट हो जाए मैं इसमें डालोंगी हरी मिप्च चौप करके वह आप कम जादा कर सकते हो थोड़ा सा हम इसमें डाल आप स्किप्डे कर सकते हो लेकिन अगर टिपिकली आपको साथ इंडिन डिश खाने है तो आपको यह जरू डालना पड़ेगा ठीके बहुत जादा हमको डाल ब्राउन ही करना हलका सा और साथ ही मैं डाल दूंगी हमारे कांदा इसको भी हमने हलका सा ट्रांस्परेंट रहन निकलेगा ठीक है अब इसमें हम जो भी सब्दिय अफेंस यूज करेंगे सब करंची होनी चाहिए यादि बिलकुल फ्रेश होनी चाहिए प्याज जैसे ही हलके से पिंक हो जाएं साथ ही मैं इसमें सारी वेजटेबल डालूंगी यह है गाजर थोड़ी सी मैं डालूंगी विश्च बींग्स और थोड़े से मतर अब इसको पटा पट से हम दो मिनद तक स्लो गैस तक रोस करेंगे हमने इसको गलाना मिये बस हलका सा सौप रहने देना है मतलब क्रंची रहने देना है ऐसा भी हो कि बाद में कच्छी भीना लगें सब्जिया और ऐसा भीना ओ कि बह आज हम बना रहे हैं एक कटोरी सूजी का रवा बार तो उसी अकॉर्डिंग मैंने इसमें सब्जियां डाले हैं तो आप कम जादा अपने ही साथ से कर सकते हो यहां को रोस करते हुए दो मिनेक तक हो गए हैं चीके साथ ही अब इसमें मैं डाल दूगी एक कटोरी सूजी अब अजर आपके पास रोस्टिट सूजी है तो आप वही ले सकते हो फिर रोस करने की ज़रूरत नहीं है लेकिन यह मेरी रोस्टिट नहीं है तो इसलिए मैं इसको 3-4 मिनट तक स्लो गैस पे रोस करोंगे गैस का फ्लिम बिल्कुल भी हाई नहीं होना चाहिए सूजी को रोस क अजर आप कर सकते हो कलर बहुत जादा अच्छा अच्छा अब अथेंटिकली तो फ्रेंग्स इसमें वांगी बात पाउडर डलते है जो टिपिकली साओध इंडियन होता है लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें सामबर मसाला पाउडर भी डाल सकते हो तो मैं सामबर मसाला डाल रहे हैं तांकि आपको तेखने में इजी लगे इसको फटा फट से हम रोस करेंगे और सागी मैं थोड़ा सा इसमें डालूंगी देसी घी जी हां देसी घी इसमें खूब सारा डलता है अगर आपको टिपिकली साओध इंडियन खाने तो देसी घी तो ह्टुना पानी यानिकि हमने 1 करी अगर गाल दिता है तो तीन करी इसमें तेम पानी डालंगे और गेस का प्यान बह्त थो याज ठाल दीया तो अब अच्छे से चीटे मारेगा तो अ उसको धक कर लिताए और बीच-बीच में हम इसको को भीँ लाइंगे लेट्सी हमारा रवाबात कितना हुआ है यह देखिए इस तरह से जैसे ज़से आप इसको हिलाते जाएंगे आप देखेंगे इसके देशी घी जो है हमारा और जो मुफली का तेल है वो उपर आता जा रहे है पते सूजी का उपमा और रवाबात में फ़रर क्या होता है इसमे अगर आप क्यारी कॉंशेज हो तो आप कम कर सकते हो लेकिन अगर आपको टिपिकली साउथ हिंदिन कान है तो आपको मेरे हिसाब से यह बनाना पड़ेगा चिकेट अब इसको दो तिन मीनाट तक अच्छे से हम पकाएंगे और थोड़ा सा देशी घी एंडमें मैं इसमें डालोंगी इसके टेस को बढ़ाने के लिए अब आप सहोगे आप देसी की तो बहुत जादा डाल रहे हो लेकिन इसी से तो हमारा रवाबाद का टेस्ट वे उभर के आएगा इसको खाओ गर्मा गरम और साथ में हो कोकनट की पतली-पतली सी चटनी और जो आपने चैनल पर अब बादमी मैं इसमें डालोंगी फ्रेश नारियर ठीके कद्दुकस किया हुआ यह हम उपर से डाल देंगे यह भी आप स्किप कर सकते हो लेकिन अगर आपको बिल्कुल साउथ हिंडियन टेस्ट है तो यह आपको डालना पड़ेगा और खूप सारा उपर से धन्या इसी किसी को बताने की जरूरती नहीं कि हमने इसमें क्या क्या डाला है यह देखिए ओहो हो क्या टेस्ट आरा मैं आपको बता नहीं सकते हैं और एंड में इसमें डालूंगी थोड़ा सा मीबू यह लोची इससे जो इसका टेस्ट आना बहुत जादा उठके आएबा पटाफरक इसको मेक्स और गर्मा गरम करतें इसके प्लेटें लोची गर्मा गरम हमारा रवा बाद अब इसको खाओ और चेटनी या फिर टमाटर की चेटनी के साथ ही रिखिए कितना माउथ वॉटरिंग कितना टैंप्टिंग है ओहो हो सी देसी घी और टीनेट ओल से भरा हुआ सो फ्रेंड्स आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्षन पे जरूर बताईएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शियर करना मत भूलेगा